सिदी जिले के नगरपाले का ख्शेत्र में लगातार अवेद कॉलियों का निर्माण Хोता जा रहा है जिसमें जगा की कमी होने के कारन ना तो सड़क बन पाती है और ना ही नाली जिससे कॉलनी में वाहन नहीं जा पाते और ना ही घरों के पानी का निकास हो पाता है कभी-कभी अगर किसी मकान में आग लग जाती है तो फिर वहाँ फायर ब्रिगेट भी अंदर नहीं जा पाती साथी रिहाईशी क्षेत्रों में लगातार अवैद गोदाम का निर्मान होता जा रहा है जिसके कारण बड़े वाहनों का प्रवेश रिहाईशी आलाकों में होता है इससे वहां की सड़क नालिया और विद्यूत पोल शतीगर्स हो रही है इस हद तक लापरवाही सामने आने के बाद भी जिम्मेदार चेतन को तैयार नहीं है हाला कि मीडिया के हस्तक शेप के बाद उन्होंने कारवाई की बात जरूर की है कि चार-पांच माई के अबदी में हमने कुछ कालोनी अचिनित करी है जिनको बैद करानी की कारवाई भी चल रही है साथी आवेदरूप से दोधानों का इर्मार हो रहा है या पे लो मेरेज गार्टन बनी हुए है इनकी वह से आवादमन प्रवावत हो रहा है कुछ नाटेद करने के लिए एतर पार्टी के लिड़े सर्में एक टीम गठित की है और इसे मैंने दस दिन के में माला है वह प्रतिने दन आने के बाद में लिए उसके अब रहा घृत हम कारवाई करेंगे और आप लुगत्वार कारवाई करेंगे भयाखों के शुक्ता है तो उनको बैपास करते हुए इसी लाकों में लगा तार गोड़ाउन वरंते जा रहे हैं जहाँ भारी बानों का प्रिविस होता है बहरहाल अब देखना ये होगा कि दस दन के बाद नगरपाल का अवैद कॉलनियों पर कारवाई करेगी, पहले कि तरह बुल्डोजनों की मनमानी चलाती रहेगी और यावैद बसाहच होती रहेगी, पंजाब केसरी के लिए सूरज शुकला की खबर, हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं, अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, धन्यवाद